स्वागत है गाइस एक और नई वीडियो में। आज हम जा रहे हैं KARNAPRAYAG to Rishikesh. लगभग एक सौ इकहत्तर किलोमीटर यहाँ से दिखा रहा है और सामने पुल है जहाँ पे संगम है और पौने पाँच घंटे मैप में दिखाता है, लेकिन टाइम का हम नहीं बताएंगे कितना लगेगा क्या लगेगा, अपने सबका अपने अपने ब्रेक होते हैं, लेकिन हम कहाँ पे क्या गड्ढे हैं, कहाँ पे कैसी रोड कंडीशन है वो पूरा दिखाएंगे, जिससे आपको अगर जाना है इस रूट से तो आपको पता रहे। वैसे तो चार धाम वाला रोड है और ये भी बताएंगे कि चार धाम के टाइम पे कैसा रहता है। सो गाइज ये है पुल कर्णप्रयाग का और वीडियो में बने रहिएगा, थोड़ा सा लंबा होगा जैसे हल्द्वानी टू कर्णप्रयाग का है, लेकिन आज हम आपको संगम नहीं घुमाएंगे, हम पूरा रोड दिखाएंगे कैसा रहेगा, क्योंकि चार धाम के टाइम पे जो ट्रैफिक रहता है वो स्टार्टिंग में बहुत रहता है। केदारनाथ के कपाट खुले हैं और कल बद्रीनाथ के खुलने वाले हैं। आज ग्यारह मई का दिन है, तो ग्यारह मई के दिन कैसा ट्रैफिक है और आने वाले मई जून जुलाई ऐसे पूरा सेम ही ट्रैफिक रहेगा, तो उससे आपको आइडिया हो जाएगा कि कितनी गाड़ियाँ आ रही हैं, कैसे आपको कितनी स्पीड रहेगी, एवरेज वगैरह, मतलब कितना टाइम लगने वाला है, सब पता चलेगा। क्योंकि मैप में तो पौने पाँच घंटे हो सकता है बिना यात्रा के दिखा रहा हो, बट अभी यात्रा शुरू हो गई है तो टाइम अलग लगेगा। अभी हम वैसे हमारा एक बजा है, एक बजे हम यहाँ से निकले हैं और छः बजे के आसपास पहुँचने का टारगेट है, लेकिन बीच में हम धारी देवी रुकेंगे तो एक घंटा वहाँ पे लगेगा, तो सात बजे लगभग हम सात साढ़े सात ऋषिकेश पहुँचने का टारगेट है। सो गाइस कर्णप्रयाग क्रॉस हो गया है, हम जा रहे हैं पहले धारी देवी, पचास किलोमीटर यहाँ से है, एक घंटा पच्चीस मिनट हमें दिखा रहा है, तो लगभग ढाई बजे तक हम धारी देवी पहुँचेंगे और I think साढ़े तीन चार के बीच में वहाँ से निकल जाएंगे। उसके बाद धारी देवी से ही कंटिन्यू करेंगे। मेन है रोड कंडीशन, यहाँ तो ठीक लग रहा है पूरा, बीच बीच में ख़राब पैचेस आएंगे तो वो दिखाएंगे आपको, सबसे इम्पोर्टेंट वो ख़राब पैचेस रहते हैं। तो ये देखो थोड़े से गड्ढे हैं बीच बीच में, हल्का सा ऐसा स्टार्ट हो गया है, बट टाइगुन की ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ अठासी एम एम है। अगर कहीं पर मुझे लगेगा कि टाइगुन निकलने में भी दिक्कत है, मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, उस हिसाब से आप अपनी गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस के अकॉर्डिंग देख लेना कि निकल पाएगी या नहीं। गाड़ियाँ काफ़ी हैं, मतलब ये देखो आप, ऐसा कोई दस सेकंड नहीं जिसमें गाड़ियाँ ना हो। काफ़ी बड़ा पॉइंट है कर्णप्रयाग, क्योंकि वहाँ से नीचे गैरसैंण वगैरह कुमाऊँ का पूरा रास्ता है कर्णप्रयाग से, इसलिए वहाँ ट्रैफिक थोड़ा ज़्यादा इस रोड पे रहेगा। बट हाँ, धारी देवी के बाद उधर उसके बाद श्रीनगर आएगा, तो वहाँ से देखते हैं कितना रहेगा, क्योंकि हाँ अच्छा खासा रहेगा।
मिलेगा फिर भी।
चंडीगढ़ से गाड़ियाँ आ रही हैं और पूरे देश से गाड़ियाँ आ रही हैं, पूरे देश के नंबर प्लेट दिखाई दे रही है यहाँ पे।
चार धाम।
और नगर पालिका गौचर में आपका स्वागत है। यहाँ से गौचर का ब्लॉक लग गया है और ये पत्थर गिर रहे हैं, देखो गाइस, छोटे छोटे पत्थर। ये जो आग लगी थी चमोली में, मतलब पूरे uttarakhand में आग लगी थी, वो आपने देखा होगा लास्ट वीडियो, उसकी वजह से गर्म हो गए पहाड़ और पत्थर टूट टूट के गिर रहे हैं। उसके ऊपर फिर बरसात भी हो रही है तो उससे और ज़्यादा स्लाइड होने के चांसेस हैं। तो पत्थरों में जहाँ पे स्लाइडिंग एरिया है, बस वहाँ पे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप देख करके चलाएं, सामने थोड़ी सी एक आंख पहाड़ के ऊपर रखें कि कोई पत्थर तो नहीं आ रहा है, तो ही चलाएं। रोड कितनी भी चौड़ी हो, लेकिन क्योंकि हमारी गाड़ी में नीति वैली वाले रिव्यू में, रोड रिव्यू में जोशीमठ टू नीति एक डेंट आया है, सामने पत्थर गिरा था, वो वीडियो देखोगे तो आपको पता चल जाएगा, बोनेट पे छोटा सा डेंट है। सो गाइस यहाँ से केदारनाथ का भी रास्ता एक सौ सत्रह किलोमीटर, देवल बीस, नौगरा पंद्रह और रुद्रप्रयाग तो इसी ROAD पर ही है। So guys Gauchar city start हो गई है और बहुत ही सुंदर सिटी है, आप देखो कितनी प्यारी है और ROAD भी ठीक है। तो प्लीज़ अपनी लेन में चलिए पहाड़ में, देखिए अगर सामने वाला हमारी लेन में आता है तो दिक्कत हो सकती है, सेंटर में ना चले।
थोड़ा गाय का भी इशू है,
और हाँ, थोड़े जानवर हैं, तो ये मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि जानवर बढ़ गए हैं देश में किसी कारणवश, लेकिन इसका कोई सॉल्यूशन होना चाहिए, मुझे नहीं पता क्या है।
बताओ।
तो लगातार ट्रैफिक आ रहा है, लगातार, मेरे एक्सपेक्टेशन से थोड़ा ज़्यादा है क्योंकि चार धाम अभी शुरू हुआ है तो नौ लाख लोगों ने रजिस्ट्रेशन किया था फर्स्ट टू डेज में जब रजिस्ट्रेशन ओपन हुए थे। सो गाइस ये लाइन लगी है, चार धाम रजिस्ट्रेशन ऑफिस है ऑफलाइन यहाँ पर गौचर में, और यहाँ से रुद्रप्रयाग है इक्कीस, श्रीनगर पचपन, ऋषिकेश एक सौ साठ। तो यहाँ पर नगर पालिका गौचर समाप्त होती है। सो गाइस यहाँ पे थोड़ा सा पैच ख़राब है, अब लगभग एक किलोमीटर हम गौचर सीमा समाप्त होने के बाद आए हैं। थर्टी नाइन बचा है हमारा धारी देवी। कुछ कुछ पैचेस ऐसे आएंगे, सिंपल है, कोई ज़्यादा टफ कुछ नहीं है। तो यहाँ से ये पास दे रहे हैं भैया, thank you. तो एक और पैचेस फिर से ख़राब, लगातार हैं पैचेस थोड़े ख़राब। तो गाइज ट्रेन तो चल ही रही है, ट्रैफिक तो चल ही रहा है, लेकिन अगर आपको और भी इस वीडियो को देखने के बाद भी कोई क्वेरी होगी तो मुझे इंस्टाग्राम पे आप कनेक्ट कर सकते हो। Heels on wheels nine channel है मेरा इंस्टाग्राम पे, जो मतलब प्रोफाइल है, और Mohit Kalra उसमें नाम आएगा, मेरा नाम है। तो वहाँ पे आप मैसेज करके मेरा नंबर लेके आप मुझसे बात कर सकते हैं। मैं आपको आपका कोई भी डाउट होगा क्लियर कर दूंगा, क्योंकि हम लोग हाल फिलहाल में यहीं घूम रहे हैं और हम लोग घूमते रहते हैं uttarakhand में, तो आपको uttarakhand से रिलेटेड कुछ भी पूछना हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। सो गाइज़ यहाँ पर चमोली ज़िला समाप्त हो जाता है। चमोली ज़िला बहुत बड़ा है और ये पैच फिर से आ गया है एक और ख़राब। गाड़ियाँ भी लगातार है, धूल देख रहे हो कितनी हो रही है, धूल बहुत ज़्यादा धूल है बहुत। तो आपको ऋषिकेश से कर्णप्रयाग जाना हो या कर्णप्रयाग से ऋषिकेश, दोनों साइड से आपको ये वीडियो काम आएगी। और हाथ में फ़ोन पकड़ा है तो आप समझ सकते हो कि कैसे फ़ोन हिल रहा है, उस हिसाब से कितने कितने झटके लग रहे होंगे हमें। रुद्रप्रयाग सीमा समाप्त हो गई है उस पैच के बाद और अब अच्छी ROAD आ गई है। सैंतीस किलोमीटर बचा है धारी देवी यहाँ से। सो गाइस उस पैच के बाद वहीं से ही रुद्रप्रयाग की सीमा स्टार्ट है। अठारह किलोमीटर यहाँ से रुद्रप्रयाग सिटी है, हरिद्वार एक सौ अस्सी किलोमीटर है और धारी देवी बचा है छत्तीस। और अब ROAD ठीक आ गई है, तो यहाँ से देखते हैं कितने किलोमीटर तक ठीक है ROAD.
लेकिन ट्रैफिक सुंदर है।
और ट्रैफिक देखो आप, तो गाइस ये बोर्ड देख लो आप, हम कहाँ पर हैं। केदारनाथ यहाँ से एक सौ बारह किलोमीटर, रुद्रप्रयाग अट्ठारह। ROAD की चौड़ाई तो उतनी है जितनी पहले थी, लेकिन क्या हो गया है कि थोड़ा अतिक्रमण हो गया है। लोग दुकानों वुकानों वाले थोड़ा धीरे धीरे ROAD पे आ गए। जब बनी थी ये ROAD तो काफ़ी चौड़ी लगती थी, लेकिन अब कंस्ट्रक्शन काफ़ी हो गया है तो इसलिए थोड़ी जगह कम है, ट्रैफिक भी बढ़ गया है। सो गाइज नाइनटीन मिनट का डिले बता दिया गया है। देखो कैसे ट्रैफिक आ रहा है। अब हम पहुंचेंगे टू फोर्टी एट। पहले हम सवा ढाई बजे लगभग पहुंचने वाले थे। पत्थर वगैरह देख के चलाएं। कुछ लोग ट्रेल जब चल रही होती है गलत गाड़ी चलाते हैं, शूट नहीं हो पाता है, लेकिन एक दो बार हुआ कि लोग एकदम रॉन्ग साइड से चला रहे हैं। तो प्लीज़ अपनी लेन में चलिए, ओवरटेक करने के चक्कर में पूरा ही ओवरटेक ना हो जाए। सो गाइस छब्बीस किलोमीटर रह गया अब धारी देवी यहाँ से, और सवा घंटा दिखा रहा है। और यहाँ कुछ पानी वानी ROAD पे रहेगा तो स्पीड को कम ही रखें। डिसबैलेंस अगर गाड़ी हुई पानी में तो फिर बैलेंस करना या कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है, और पहाड़ का एरिया है। सॉरी। सो गाइस रुद्रप्रयाग दो किलोमीटर, हरिद्वार एक सौ साठ, देवरा सिक्सटी सेवन, श्रीनगर बत्तीस और धारी देवी बचा है बीस किलोमीटर यहाँ से।
और ये रुद्रप्रयाग आ चुका है ये सारा,
और रुद्रप्रयाग एंटर कर रहे हैं। गाइस ये केदारनाथ का रास्ता नीचे से जा रहा है, इस साइड से एक ROAD नीचे जाती है। तो यहाँ से बहत्तर किलोमीटर सोनप्रयाग और बीस किलोमीटर का ट्रैक टोटल, तो बानवे किलोमीटर है यहाँ से। तो रुद्रप्रयाग ही वो जगह है जहाँ से केदारनाथ का रास्ता है। अगर आप दिल्ली से आ रहे हैं तो रुद्रप्रयाग से आपको कटना पड़ेगा, बद्रीनाथ वाला ROAD छोड़ के आपको सोनप्रयाग वाले ROAD पर जाना पड़ेगा। इतना ट्रैफिक चल रहा है देखो आप, यहाँ से बीस बीस गाड़ियाँ तीस तीस गाड़ियाँ इकट्ठी निकल रही हैं। रुद्रप्रयाग काफ़ी बड़ी सिटी है, बहुत बड़ी। और देखो अभी एक क्रेटा वाला बिल्कुल बीच में आ रहा था। गाइस अभी रह गया है सत्रह किलोमीटर धारी देवी और कर्ण, और रुद्रप्रयाग सिटी ख़त्म होने में नहीं आ रही है। मतलब काफ़ी बड़ी सिटी है, दो तीन किलोमीटर हो गए चलते चलते और चली जा रही है। I think अब शायद कुछ ख़त्म हो रहा है। और ये जो बैंड है यहाँ से कट है गुप्तकाशी के लिए अलग, अड़तालीस किलोमीटर गुप्तकाशी। तो ये रास्ता नीचे आप अगर दिल्ली से आए तो सीधे केदारनाथ की साइड चले जाएंगे, रुद्रप्रयाग सिटी के अंदर नहीं जाएंगे। के लिए गाड़ियाँ यहाँ पर आ रही हैं, तो अब ट्रैफिक और ज़्यादा ही मिलेगा हमें, क्योंकि उससे पहले तो सिर्फ बद्रीनाथ का रूट चल रहा था। तो अब ये बसें वगैरह जो जा रही हैं ये काफ़ी केदारनाथ जाती हैं, केदारनाथ सबसे ज़्यादा दर्शन होते हैं, तो इसलिए अब ट्रैफिक ज़्यादा ही मिलने वाला है। और जहाँ पे ट्रैफिक नहीं है स्पीड साठ पैंसठ भी पहुँच रही है, ऐसा नहीं कि नहीं पहुँच रही, बट अगर मैं आपको एवरेज स्पीड बताऊँ, एवरेज स्पीड करीब थर्टी फाइव फोर्टी ही रहने वाली है।
ये सारा।
पत्थर वगैरह गिरे हुए हैं तो अपनी गाड़ी के टायर वगैरह बचा के चले, और ग्राउंड क्लियरेंस कम है तो पत्थर के बीच में से ना निकाले, पत्थर लग सकता है चैम्बर में। तो गाइस कुछ कुछ पैचेस ऐसे भी आ रहे हैं जहाँ पे कंस्ट्रक्शन चल रहा है। यहाँ पर आया है, काफ़ी देर बाद आया है, मतलब लगभग KARNAPRAYAG के पास आया था, उसके बाद अब आया है रुद्रप्रयाग निकलने के बाद। और यहाँ से येलो होना शुरू हो गया है क्योंकि I think road छोटी भी है और ट्रैफिक है, प्लस धारी देवी का भी ट्रैफिक होगा। बारह किलोमीटर बचा है धारी देवी, फोर्टी थ्री मिनट दिखा रहा है। खराब पैच है यहाँ पे और ऊपर देखो पत्थर ही पत्थर है, कैसे झड़ रहा है ये पूरा एरिया। दो मिनट पानी ब्रेक लिया था हमने और आप ट्रैफिक देखिए, लगातार ट्रैफिक है, लगातार ट्रेन चल रही है यहाँ पे। देखिए आप,
चार धाम वाला, चार धाम वाला
ये पूरा चार धाम का ट्रैफिक है और इसमें से काफ़ी लोग ओली वगैरह और बाकी वैली ऑफ फ्लावर्स वगैरह भी जाते हैं।
पैक।
ये पूरा देखो फिर से पैच ख़राब है। धारी देवी दस बचा है और I think इसीलिए चालीस मिनट दिखा रहा है, दस मिनट के राइडिंग एरिया। और एक साइकिलिंग वाले भैया हैं हमारे, भाई साहब जा रहे हैं, बाबा जी। देख रहे हो पूरे यात्रा साइकिल से हो रही है, सब कुछ पॉसिबल है। प्लीज़ मोड़ पे ओवरटेक ना करें, यूपी थर्टी वाला है, मोड़ पे ओवरटेक करके गया है मुझे, प्लीज़ ऐसा ना करें भाई। सो गाइस अब लगा है यहाँ पे ट्रैफिक देखो फोर पॉइंट नाइन किलोमीटर का आधे घंटा दिखा रहा है, अभी आधे का एक घंटा भी हो सकता है। गाड़ी खड़ी है और देखो पूरा जाम लगा हुआ है यहाँ से लेकर के वो वहाँ तक, पूरा नीचे तक। I think बीच में वन वे है, कुछ कटा हुआ है रोड, इसीलिए वन वे है और इसीलिए जाम लग रहा है। तो गाइस अब चला है, पंद्रह मिनट हो गए हैं, हमारी ट्रेल अब स्टार्ट हुई है और अब वहाँ से गाड़ी आना बंद हो जाएंगी। अब हमारी चलेगी, देखते हैं दोबारा अटकते हैं हम लोग या फिर एक ही बार में चले जाते हैं, क्योंकि काफ़ी लंबा है ये फोर पॉइंट नाइन किलोमीटर, अब ऐसे ही चलेगा, काफ़ी टाइम लगने वाला है। थर्टी सिक्स मिनट उस टाइम दिखा रहा था, थर्टी थ्री अभी भी दिखा रहा है, मतलब एक घंटा आप मान के चलो। ढाई बजे से साढ़े तीन बजे तक हम लग रहा है पहुँचेंगे। खाने पीने का आइटम अपने साथ रखें, हो सकता है कभी कभी लंच नहीं किया होता है, हम सोचते हैं कहीं जाके करेंगे, और बच्चे वगैरह आपके साथ हैं तो ऐसे फंस जाते हैं, तो कुछ खाने का और पीने का, गर्मी है तो कोल्ड ड्रिंक वगैरह या फिर ठंडा पानी वगैरह रखिए अपने साथ। तो गाइस देखो टाइम है तीन बज के दस मिनट और अभी भी हमारी गाड़ी फंसी हुई है वहीं पर। अब दिखा रहा है चौबीस मिनट चार किलोमीटर, मतलब नौ सौ मीटर आए थे, उसके बाद फिर फंस गई है। सो गाइस अब जाके खुला है। ओके फिर से रुकने लगे हैं, फिर से वंस अगेन। अभी सिर्फ दो सौ मीटर आए हैं। देखो ऐसे में लोग एक दूसरे को ओवरटेक करते हैं तो प्रॉब्लम हो जाती है। आगे से अगर कोई भी एक गाड़ी आ रही होगी तो फंस जाएगा पूरा। प्लीज़ ना करें। दो सौ मीटर और आ गए हैं, ऐसे ही चल रहा है। तीन बज के चौदह मिनट। वो वेन्यू जो खड़ी है वो हमारे uttarakhand पुलिस हैं और ये कुछ ट्राई कर रहे हैं कि जल्दी से खुल जाए जाम। यहाँ पे चेक करना ज़रूरी है कि कोई बीच में ना घुसाए, क्योंकि यहाँ से वन वे हो रहा है और अगर इसके बीच में किसी ने फंसा दिया तो फिर प्रॉब्लम हो जाती है, तभी जाम लग रहा है। गाइस एक मंदिर है, ओम नमः शिवाय लिखा है, छोटा सा मंदिर है, थ्री पॉइंट फोर किलोमीटर पहले धारी देवी से, और यहाँ पर वन वे चल रहा है। अब हमारा निकल गया है।
ओके, तो अब हमारी फाइनली ट्रेल निकल गई। अभी भी अठारह मिनट यहाँ से दिखा रहा है क्योंकि I think ये पूरा वहाँ तक पैक होगा। अब देखते हैं कहाँ तक पैक है ये। थोड़ा जल्दी आ, इसको फास्ट फॉरवर्ड कर देंगे क्लिप को, बट पूरा दिखाएंगे आपको क्योंकि दिखाना बहुत ज़रूरी है क्या कंडीशन है। देखो बीच में लोग लगा देते हैं, वो अपनी वाइट पट्टी से इधर को आ जाते हैं, तो कोई ट्रक वगैरह आएगा ना तो उसे काटने में दिक्कत होगी, तो प्लीज़ ऐसा ना करें। सो गाइस कालियासौड़ बाईपास है ये, और देखो कैसा जाम लगा है। और आज चार धाम यात्रा का दूसरा दिन है और देखो दूसरे दिन ही क्या हाल है, कुछ इस तरीके का जाम लग रहे हैं। एक तारीफ मैं करना चाहूँगा uttarakhand पुलिस की इस बार की, उन्होंने अच्छे से मैनेज किया है, बहुत मेहनत कर रहे हैं ट्वेंटी फोर इंटू सेवन हर जगह जहाँ भी हमने देखा है अभी तक अपने आठ दिन के ट्रिप में। और एक बार बता दूं, अगर आप ये देखो पैच ही खराब है वो, और ये जाम हमेशा अब रहेगा जब तक ये मई जून का टाइम में रहेगा। तो आपके पास दूसरा ऑप्शन वही है जो मैंने आपको दिखाया, कैंची धाम और रामनगर वाला, तो आप उससे भी ट्राई कर सकते हैं। खतरनाक जाम लगा हुआ है ये, मुझे लगता है जहाँ इनका रूम बुक है कोई नहीं पहुँच पाएगा आज, ऐसा जाम चला तो थराली वराली की बस जो है वो भी शायद ना पहुँच पाए। तो गाइस प्लीज़ कोशिश करें कि आप लोग जाम का कारण ना बने, क्योंकि ओके ये देखो बीच में गाड़ियाँ जो लगा देते हैं ना, आप लोग ना बने जाम का कारण, क्योंकि अगर वैसे ही जाम है और आप और जाम लगाएंगे ना तो भाई जिसको जहाँ जाना है कोई नहीं पहुँच पाएगा अपनी जगह, सब दो दो दिन जाम में फंस जाएंगे, कोई फ़ायदा नहीं है, सबका नुकसान होगा। और प्लीज़ एक चीज़ और एक चीज़ और बता दूं मैं कि जो भी बाइक वाले हैं ना, देखो गाड़ियाँ फंसती हैं तो बाइक भी फंसती हैं, ये मत सोचिए कि हम बाइक निकाल लेंगे गाड़ियों को साइड करा के, कहाँ साइड कराओगे जब जगह ही नहीं है।
बहुत जाम है यार।
और कुछ हमारे यूट्यूबर भाई हैं चौधरी बन रहे हैं, थोड़ा प्लीज़ बाइक वाले ना बने। मैंने देखा अभी पुलिस वाले ना बने, पुलिस वाले अपना काम कर रहे हैं, उनको अपना काम करने दें। सो गाइस देखो ये आ, ओके एम्बुलेंस को जगह देना ज़रूरी है, उसके पीछे गाड़ियाँ जो डाल रहे हैं ना प्लीज़ ना डालें यार, मत जा भाई मत जा, ये लोग जाम लगाएंगे।
एम्बुलेंस।
यहाँ पर ख़त्म है, वन पॉइंट फाइव धारी देवी बचा है, आगे फिर से जाम दिखा रहा है पता नहीं क्यों, बट I think ये वही पुराना अपडेट नहीं हुआ है, पीछे वन पॉइंट फाइव से लगा होगा, थोड़ा खुल के यहाँ तक आया। लेकिन प्लीज़ गाइस ऐसा ना करें, जाम का कारण आप लोग ना बने, नहीं तो चार धाम यात्रा सबके लिए दुर्गम हो जाएगी। सुगम बनाने के लिए सब लोग तैयारी कर रहे हैं, लेकिन आप लोग प्लीज़ धैर्य रखें। बचा है धारी देवी, कलियासौड़ ये जगह है यहाँ पे, और अब थोड़ा सा जाम फिर से लगने लगा है, रेड हो रहा है क्योंकि I think ये वही धारी देवी का है। गाइस यहीं से दुकानें शुरू हो गई हैं और देखो धारी देवी मंदिर है। अब यहाँ यहाँ रुकते हैं, उसके बाद यहाँ से कंटिन्यू करेंगे। टाइम है तीन चौबीस, और जब कंटिन्यू करेंगे तो आपको बता देंगे कहाँ से कंटिन्यू कर रहे हैं, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो में बने रहिए। सो गाइस अब समय है पाँच बज के सत्रह मिनट और हम यहाँ पहुँचे थे तीन चौबीस पे, तो वापस चल रहे हैं अब धारी देवी से। और ऋषिकेश अभी लगभग साढ़े तीन घंटे का रास्ता है ऑलमोस्ट, बट देखते हैं कहाँ तक चलते हैं। अगर नहीं पहुँच पाए तो कल सुबह कंटिन्यू करेंगे, बट हाँ कोशिश है कि पहुँच जाएं। और देवप्रयाग में थोड़ा एक ब्रेक लेंगे, उसके बाद देखते हैं, बताते हैं आपको। तो जर्नी शुरू करते हैं दोबारा से। श्रीनगर तेरह किलोमीटर है, देवप्रयाग अड़तालीस किलोमीटर है यहाँ से। और अब ROAD सही है कह रहे हैं, ऐसा कुछ पैच ख़राब नहीं मिलेगा। सो गाइस ऋषिकेश यहाँ से है एक सौ सत्रह किलोमीटर, एक किलोमीटर हम आ गए हैं और टाइम दिखा रहा है तीन घंटा अट्ठाईस मिनट यहाँ से लगेंगे। और हमें कितने लगते हैं आप आप समझ जाओगे वीडियो देख के। तो कंटिन्यू रखिए, बने रहिए वीडियो में, छोड़ के मत जाना, क्योंकि भाई ये वीडियोस लंबी होती है बट इन्फॉर्मेटिव होती है और आपको पूरे रास्ते की जानकारी मिलेगी। सो गाइस ये देखिए एक पैच आया है, अब ये एक सौ चौदह किलोमीटर रह गया ऋषिकेश और गाड़ियाँ अभी भी लगातार चल रही है। शाम के साढ़े पाँच होने वाले हैं और जिन लोगों का हाफ वे में स्टॉप है, जो लोग रुद्रप्रयाग या फिर धारी देवी के आसपास रुकेंगे, वो लोग अभी भी चल रहे हैं। ये डैम है, पानी रोका रहता है यहाँ पे। और धारी देवी का जो वीडियो हमने बनाया है वो आपने देखना है अगर अभी तक नहीं देखा है तो। ROAD पे ऐसे पैचेस भी आएंगे कि नाइन्टी पे गाड़ी चलेगी। देखो एट्टी फोर एट्टी थ्री पे गाड़ी चल रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट गाड़ी ऐसे चलाएं कि आप कंट्रोल रखें। ट्रेल देख लो अभी भी चल रही है। और श्रीनगर आ गया है। श्रीनगर वो जम्मू कश्मीर वाला श्रीनगर नहीं है, ये गढ़वाल वाला श्रीनगर है, uttarakhand वाला, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना है।
गाय गाय।
और गाय देखो, ये थोड़ा प्रॉब्लम तो है आज की डेट में, ये गाय हाईवे पे होना एक प्रॉब्लम है। सौ किलोमीटर यहाँ से दिखा रखा है ऋषिकेश, लेकिन यहाँ पर एक सौ नौ किलोमीटर दिखा रहा है मेरे मैप में। सो गाइस देख लो, ये है श्रीनगर सिटी, बहुत सुंदर सिटी है और अच्छी खासी बड़ी सिटी है श्रीनगर, uttarakhand वाला। बार बार बता रहा हूँ क्योंकि लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। यहाँ पे रहने के अच्छे ऑप्शन, अगर आप चल रहे हैं रास्ते में हैं और शाम हो गई है और आपको रुकना है तो बहुत अच्छी सिटी है। गाय बहुत है इस शहर में, श्रीनगर में गाय बहुत है, पता नहीं क्यों है, लेकिन ROAD पे बैठी हुई है और बिल्कुल जाम लग रहा है। बहुत देर हो गई श्रीनगर नहीं निकल रहा है यार, बहुत बड़ा शहर है। तो समय हो गया पौने छः और अब निकला है श्रीनगर शहर, ख़त्म अब हुआ है भाई, बहुत बड़ा शहर है। और यहाँ से देवप्रयाग है थर्टी किलोमीटर, टोटल टाइम दो घंटे छप्पन मिनट ऋषिकेश दिखा रहा है एक सौ एक किलोमीटर। तो सामने सूर्य की किरणें पड़ते हुए और ट्रेल देखो अभी भी लगातार चल रही है। ROAD बिल्कुल सही है बट ट्रैफिक है। और आप देख लो चार धाम का ट्रैफिक। अब गाड़ियाँ आना लगभग कम हुई है थोड़ी सी। तो गाइस ये कीर्ति नगर पुल है और यहाँ पे थोड़ा स्लो चल रहा है, जाम तो कोई नहीं है, रनिंग में है, लेकिन शायद थोड़ी जगह कम है इसलिए यहाँ पे बाइक्स वगैरह चल रही हैं, इसलिए थोड़ा स्लो गाड़ियाँ जा रही हैं, इसलिए ब्रेक लग रही है। ये देखो गाइस कुत्ता कहाँ चढ़ गया और इस चक्कर में कुत्ते को बचाने के चक्कर में जाम लगा हुआ है यहाँ पे।
कुत्ते को बचा रहे हैं,
ट्रैक बचा है पच्चीस, ऋषिकेश पचासी, और यहाँ पे पचानवे है हमारे मैप में, और ऊपर लिखा है पचासी। तो भाई कौन सा वाला सही है थोड़ा कमेंट करके बता दो।
बड़ा कंफ्यूजन है भाई।
यहाँ से और काफ़ी नैरो रोड था थोड़ा, इसलिए स्लो चल रही है गाड़ी। टाइम है हमारा छः,
स्लो क्या चल रही है, ट्रेल ही इतनी है।
हाँ ट्रेल चल रही है, अब ट्रेल के पीछे चलना है। छः बज गए हैं और दो घंटे सैंतालीस मिनट ऋषिकेश दिखा रहा है। तो गाइस बीस किलोमीटर रह गया देवप्रयाग और गाड़ियाँ लोग थोड़ा गलत चलाते हैं एक दूसरे को ओवरटेक करने के चक्कर में। सो गाइस ऑलमोस्ट अट्ठारह बचा होगा हमारा देवप्रयाग। और देखो पिन बैंड यहाँ पे ज़्यादा है, चौड़ाई तो ठीक है, मतलब थोड़ी सी कम है, अगर थोड़ी सी ज़्यादा होती तो ओवरटेक फिर भी हो जाता, लेकिन देखो ट्रेन लगातार चल रही है और बैंड भी ज़्यादा है, तो यहाँ पे ओवरटेक नहीं हो सकता। सो गाइस देखो ऐसे जो पैचेस आते हैं ना, यहाँ पर ओवरटेक ना करें। अभी एक ट्रक जा रहा था और एक टैक्सी वाला ओवरटेक कर रहा था, बहुत गलत। तो सारी चीज़ें कैप्चर नहीं हो सकती क्योंकि हमारे पास डैश कैम नहीं है, बट हाँ गलत चला रहे हैं लोग। टाइम हो रहा है छः बज के ग्यारह मिनट, एट्टी फाइव ऋषिकेश। और हम जैसे ही कैमरा बंद कर रहे हैं ना गाइस, वैसे ही कोई ना कोई गलत ओवरटेक कर रहा है। अभी देखो ये बंदा सही चल रहा है। सो गाइस ट्रैफिक अभी भी देखो लगातार आ रहा है और शाम के सवा छः हो गए। ऋषिकेश बयासी किलोमीटर दिखा रहा है और देवप्रयाग दस किलोमीटर दिखा रहा है। ये देखो ये आया, ये ऐसे गलत आते हैं टैक्सी वाले, तो यही बस प्रॉब्लम है। बाकी कुछ लोग तो बड़े अच्छे से चलते हैं, देखो ये कितने अच्छे से चल रहा है। सो गाइस देवप्रयाग रह गया है एक और सिटी शुरू हो गई है, काफ़ी अब बड़ी सिटी हो गई है, फैल गई है। देखो यहाँ पर संगम वंगम के लिए लोग रुक रहे हैं, तो हम भी यहीं रुकते हैं। टाइम है छः बज के सत्ताईस मिनट, एक घंटा दस मिनट लगे हैं पूरे देवप्रयाग तक हमें। कहाँ से? धारी देवी से। तो गाड़ी पार्क करते हैं और उसके बाद यहीं से कंटिन्यू करेंगे। सो संगम नगरी देवप्रयाग पधारने पर हमारा धन्यवाद। और टाइम है छः पचास, हम यहाँ से निकल गए हैं तेईस मिनट के ब्रेक के बाद और अब चलेंगे सीधे ऋषिकेश। दो घंटा नौ मिनट दिखा रहा है, किलोमीटर सिक्सटी नाइन और कहीं कहीं पर सिक्सटी फाइव भी है। और अब धीरे चलेंगे आराम से क्योंकि अंधेरा होना शुरू हो गया है। रात को चलाने में यहाँ कोई दिक्कत नहीं है, बट हाँ थोड़ा सा सावधानी रखें, दिन में भी रखें लेकिन रात को थोड़ी ज़्यादा सावधानी रखें। सो थोड़ा थोड़ा रोड ऐसा आएगा गाइस, बीच बीच में गड्ढे फड्डे। और ये देखो कितने सुंदर शिव जी और कितने सुंदर शिवलिंग है।
हर हर महादेव।
हर हर महादेव। सो गाइस अब ऋषिकेश बचा है छप्पन। तो ऋषिकेश अगर आप मैप में डालोगे और ऋषिकेश बस स्टैंड डालोगे तो उसमें फ़र्क आएगा थोड़ा सा, दो किलोमीटर का। तो वही हमने चेक किया तो दो किलोमीटर हमारे कम हो गए मैप में। देखिए ये टैक्सी वाला नो नो ओवरटेक जोन में ओवरटेक कर रहा है। ये देखो, यही मैं आपको बता रहा था काफ़ी देर से, ऐसा यहाँ पे हो रहा है, तो थोड़ा ध्यान से चले। एच आर फिफ्टी एट की गाड़ी है, देखो कितना गलत ओवरटेक कर रहा है। तो गाइस इतनी देर बाद ये पैच आया है ख़राब। फिफ्टी फोर बचा है ऋषिकेश।
देख लो कितना धूल धूल हो रहा है, तो रात में थोड़ा सा देखते हुए चले। सो गाइस अब आएगा कोडियाला, पंद्रह किलोमीटर दूर है यहाँ से। कोडियाला में चाय ब्रेक लेंगे हम और एक घंटा अट्ठावन मिनट दिखा रहा है, बावन। लेकिन जो माइलस्टोन होता है ना वहाँ पे पचास लिखा हुआ है, अभी भी दो किलोमीटर का पता नहीं कौन सा डिफरेंस है, बट आप पचास बावन मतलब दो किलोमीटर ऊपर नीचे मान लो इसको। सो गाइस टाइम है सात बज के उन्नीस मिनट और फोर्टी नाइन किलोमीटर रह गया है ऋषिकेश। और रात में कभी भी ड्राइव करें पहाड़ों पे स्पेशली, डिपर को नीचे रखें अपना, डिपर को ऊपर ना रखें। पहाड़ों पे तो बिल्कुल भी ऊपर ना रखें। अगर आपको बिल्कुल नहीं दिख रहा है तो आप तब ऊपर करें जब कोई भी सामने गाड़ी नहीं है। रात को यात्रा चल रही है, लोग पैदल यात्रा कर रहे हैं, आप देखो ये, और मैं नीचे कर देता हूँ। और बाइकर्स भी चल रहे हैं रात को, और यात्रा में देखो कितनी गाड़ियाँ हैं। ठीक है, अभी तो यात्रा शुरू हुई है और ऋषिकेश रह गया पैंतालीस, टाइम है सात चौबीस। देखो कोडियाला सीमा स्टार्ट हो गई है, थाना देवप्रयाग समाप्त।
कोडियाला से पहले जाम देखो।
लेकिन जाम देखो आप भाई रात में एक घंटा बयालीस मिनट ऋषिकेश दिखा रहा है, सैंतीस किलोमीटर, और जाम देखो भाई रात में। ये है चार धाम यात्रा। तो चार धाम यात्रा करें इस रोड से तो भाई ट्रैफिक देख के आना। तो गाइस कोडियाला में रुके हैं, एक घंटा बयालीस छत्तीस दिखा रहा था अभी, एक घंटा बयालीस हो गया, छत्तीस किलोमीटर बचा है और खूब गाड़ियां चल रही हैं लगातार। चाय पीने रुके, टाइम है सात बयालीस। सो गाइस अब निकल गए सात पचपन पे हम और नौ बज के अठारह मिनट पहुंचेंगे। ज़्यादा क्लिप्स नहीं बनाएंगे क्योंकि आप आपको दिख नहीं रहा होगा, धूल मिट्टी बहुत है रोड पे। गाइस ऋषिकेश बचा है इकतीस बयासी आ गया है, मतलब बयासी बोलते हैं, बयासी पता नहीं जो भी बोलते हैं। और एक घंटा चौंतीस मिनट दिखा रहा है ऋषिकेश थर्टी वन, टाइम है आठ बज के चार मिनट। तो मैं बता रहा था बयासी तक रास्ता सही है और आगे भी सही लग रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। गाड़ियाँ चल रही है, हम भी आराम से चल रहे हैं अपना चालीस पचास, कोई दिक्कत नहीं है। तो गाइस अभी रह गया है डेढ़ घंटा दिखा रहा है अभी भी, और तेईस किलोमीटर ऋषिकेश दिखा रहा है। सवा आठ हो गए और देखो जाम यहाँ पर, अभी गाड़ी रुकी है, मतलब जाम यहाँ थोड़ा सा कुछ है आगे, पता नहीं क्या है शायद। हम पहुँच गए हैं अब ऋषिकेश से नौ किलोमीटर पहले, नाइन पॉइंट फोर, एक घंटा ग्यारह मिनट अभी भी दिखा रहा है। आगे प्लस फोर्टी थ्री ऐसे फिफ्टी थ्री का जाम दिखा रहा है। अब I think हम जाम में घुसने वाले हैं, एक घंटा ग्यारह मिनट दिखा रहा है। तो जैसे ही जाम में टच होंगे उसके बाद पूरा जाम है। ऋषिकेश आ गए हैं, सिक्स पॉइंट सेवन किलोमीटर बचा है। वीडियो को यहीं एंड करते हैं क्योंकि अब जाम का क्या दिखाऊंगा आपको, पूरा जाम लगा है। देखो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, और आप देख लें भाई चार धाम यात्रा के लिए क्या हाल है। तो भैया देख के आना अपना जो भी आना, ठीक है। ये देख रहे हो लोग गाड़ियाँ वापस घुमा रहे हैं।